नमस्कार दोस्तों, जय गुरु गोरखनाथ, जय महाकाल, जय महाकाली, हर हर महादेव। आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Shabar mantro ki shakti में। दोस्तों, सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए आए हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको वशीकरण हेतु कामदेव मंत्र बताने वाला हूँ। आप काम देवता को प्रसन्न करके किसी का भी वशीकरण कर सकते हैं, जिसे आप प्रेम करते हैं, या फिर आपकी पत्नी हो आपसे वह प्रेम ना करती हो, या आपका पति हो वह आपसे प्रेम ना करता हो। दोस्तों, कोई भी कंडीशन हो, कोई भी स्थिति हो, कोई भी परेशानी हो, किसी भी कारण से अगर आपका, आप अपना प्रेम पाना चाहते हैं, आपका प्रेम आपसे दूर जा रहा है, तो आप उसे अपनी ओर आकर्षित यानी कि मोहित कर सकते हैं, वशीकरण कर सकते हैं। दोस्तों, कैसे मंत्र सिद्ध करना है, इसकी विधि क्या है और कैसे इस्तेमाल करना है, मैं आपको सब इस वीडियो में बताने वाला हूं। बस आप अंत तक हमारी वीडियो में बने रहिए। तो चलिए हम हमारी वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, मैं आज आपको कामदेव का वशीकरण मंत्र बताने वाला हूं। दोस्तों, इस मंत्र को कैसे सिद्ध करना है वह भी मैं आपको बता देता हूं। इसे सिद्ध करने के दो तीन तरीके हैं, मैं आपको दोनों तीनों तरीके बता देता हूँ। पहले कामदेव के उक्त मंत्र को तीनों काल यानी कि तीनों संध्या में, तीनों कालों में, सुबह, दोपहर और शाम को यानी कि रात को, या फिर आप सुबह शाम को तीन चार बजे या फिर रात को दस ग्यारह बजे एक माला एक महीने तक जाप करेंगे तो सिद्ध हो जाएगा। प्रयोग करते समय जब भी आप किसी की ओर यह मंत्र पढ़कर फूंक लगाएंगे या देखकर जाप करेंगे तो देखते ही वशीकरण हो जाएगा। दोस्तों, एक चीज़ मैं आपको क्लियर बता दे रहा हूँ, ये वशीकरण एक दिन में नहीं होगा, ये आपको दो तीन बार करना होगा, फिर ही ये वशीकरण संभव हो सकता है। दोस्तों, इसके अलावा आप ग्रहण काल में भी इसे सिद्ध करके जाप करके सिद्ध कर सकते हैं। आप चाहे तो दीपावली की रात्रि रात के ग्यारह बजे से लेकर सुबह एक बजे तक, या फिर आपको ग्यारह माला जाप करके भी आप इसे सिद्ध कर सकते हैं। आप इसे होली पर भी सिद्ध कर सकते हैं। दोस्तों, आप ये तरीकों से इस मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं। अब दोस्तों, मंत्र क्या है वह भी मैं आपको बता देता हूँ। कामदेव वशीकरण मंत्र। ओम नमः कामदेवाय सहकल सहद्रस सहम सह लिए बने धनु धुनन जन्म दर्शनम उत्कंठितम कुरु कुरु दक्ष दक्षु घर कुसुम बानेन हन हन स्वाहा। दोस्तों, मंत्र आपको फिर से बोलकर बताता हूँ और आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। ओम नमः कामदेवाय सहकल सहद्रस सहम सह लिए बन्हे दुनन जन्म दर्शनम उत्कंठितम कुरु कुरु दक्ष दक्षु घर कुसुम बानेन हन हन स्वाहा।
दोस्तों, जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर लिख कर रख लीजिए और इसे अच्छे से याद कर लीजिए। दोस्तों, इसको बिल्कुल अच्छे से याद कर लेना, किसी भी तरह की मात्रा में या किसी भी अक्षर में, किसी भी शब्द में गड़बड़ न हो। अगर ऐसा होता है, अगर एक भी शब्द का, एक भी बिंदी का इधर भी उधर गड़बड़ होती है तो साथ ही साथ ये मंत्र निष्फल हो जाता है। दोस्तों, आपको मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, जहाँ जन्म दर्शनम है, ये आप सोच रहे होंगे कि इसके पीछे मैं आ रहा है तो मैं कहाँ पर है। दोस्तों, जो ऊपर बिंदी दिख रही है ना नए के ऊपर, ये मैं का साउंड देती है। और जो ओम के बाद नमः है, जो इसके पीछे दो बिंदी आ रही है मैं के, वो है का साउंड देती है। क्योंकि ये संस्कृत वर्ड होते हैं तो संस्कृत वर्ड में ऐसा ही होता है, जो ऊपर का जो बिंदी लगती है, जैसे किसी भी शब्द के पूरे होने के बाद बिंदी लगती है, वहाँ पर मैं आता है। जैसे ऊ के बाद आ गया तो उम, क के बाद आ गया कम, ठ के बाद आ गया ठम, त के बाद आ गया तम। तो ऐसे वह मैं का साउंड करती है। अगर दो बिंदियाँ हो तो वह है का साउंड करती है। दोस्तों, आप इसे आप इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं वह भी मैं बता देता हूँ। जब यह मंत्र आपका सिद्ध हो जाए तब आपको क्या करना है, जिसे भी आप वशीकरण चाह, करना चाहते हैं उनकी ओर देखते जाइए और मंत्र का जाप करते जाइए, उनकी ओर देखते जाइए, मंत्र का जाप करते रहिए। दोस्तों, अगर वो आपके तरफ एक बार भी आपसे आंखों में आंखें मिला लेते हैं तो उनकी तरफ वशीकरण होना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, और बाद में जब बिल्कुल पूर, जब पूर्ण हो जाए तो चुप चुपाते गुप्त तरीके से उनकी तरफ एक फूंक लगा दीजिए। ऐसा करने से दोस्तों वशीकरण होना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, वशीकरण कभी-कभी एक दिन में नहीं होता, ये मत सोचना मंत्र काम नहीं कर रहा, वशीकरण कभी-कभी समय भी ले लेता है। दोस्तों, ये था हमारा मंत्र और ये थी विधि, मैंने आपको बता दी है किस तरह से इसको इस्तेमाल करना है। दोस्तों, आपसे एक ही प्रार्थना करूँगा, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। आज की हमारी वीडियो में इतना था। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आप लोगों का दिन शुभ रहे। आदेश।